दोस्तों, एक कहावत है, बिजनेस करने के लिए दिमाग का यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लोगों को नाराज़ करके बिना किस तरीके से प्रॉफिट को गेन किया जा सकता है, इसे हमें airtel से सीखना चाहिए। airtel कंपनी के अंदर जो एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स है, जिसके पीछे हालांकि हर एक टेलीकॉम कंपनी भाग रहा है कि उनका एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स बढ़े, सबसे effectively average revenue पर यूजर्स बढ़ा पाया है airtel कंपनी। दोस्तों, airtel कंपनी की तरफ से नवंबर 2022 के लिए जो स्ट्रैटेजी को यहाँ पर खेला गया है वो airtel काफ़ी सोच समझ के खेला है। जो मिनिमम रिचार्ज वाला प्लान है, जो 99 रुपये वाला प्लान है, पहले दो सर्किल के लिए airtel कंपनी की तरफ से बंद किया गया था, उड़ीसा और हरियाणा। दोनों सर्किल के अंदर airtel के ग्राहक अगर मिनिमम रिचार्ज करवाना चाहते हैं तो उन्हें मेनली 99 की जगह 155 से रिचार्ज करवाना होता है। तो वैसे एक टाइम के अंदर मेनली दो सर्किल के पीछे करने का रीज़न ये था कि airtel एज ए एक्सपेरिमेंट देख रहा था कि हम जो यहाँ पर सोच रहे हैं, हम जो प्लानिंग यहाँ पर कर रहे हैं, क्या वो सच में एग्जीक्यूट हो सकते हैं या नहीं हो सकते, जिसके वजह से airtel का प्रॉफिट का अमाउंट काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाला है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। airtel कंपनी की अगर मैं बात करता हूं तो airtel अगर चाहता कि उनके जो प्रीमियम ग्राहक है उनके जो प्लान्स का प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ाया जाए। कुछ दिन पहले वोडाफोन आइडिया कंपनी की तरफ से एक अपडेट हमारे पास आया था कि उनका ये कहना था कि हम इलेक्ट्रिसिटी बिल जिस तरीके से पे करते हैं कि एक स्लैब तक आपको एक फिक्स्ड प्राइस पे करना होगा, जिस उसके ज़्यादा अगर आप इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करते हैं तो प्राइस अब थोड़ा ज़्यादा हो जाते हैं। तो slab wise mainly telecom plans का प्राइसिंग होना चाहिए, प्राइसिंग स्ट्रक्चर होना चाहिए, जो जितना ज़्यादा यूज़ करेंगे उनको उतना ज़्यादा पे यहाँ पर करना होगा। लेकिन airtel ने पूरा उल्टा खेल, गेम खेला। airtel की तरफ से जो मिनिमम रिचार्ज वाला प्लान है, मतलब 99 रुपए वाला मिनिमम रिचार्ज वाला प्लान है, उसे बंद करके एक सौ पचपन रुपये कर दिया। भारत के 22 सर्किल के अंदर 19 सर्किल के ऊपर airtel कंपनी की तरफ से इस चीज़ को किया गया। अभी airtel अगर चाहता कि अपने हायर एंड प्लान्स का प्राइस बढ़ाना तो बढ़ा सकते हैं, क्योंकि वो सारे लोग कैपेबल थे, लेकिन airtel ने टारगेट किया है एकदम लो प्लान को। क्यों airtel ऐसे कि आपके मन में डेफिनेटली सवाल आएंगे कि इससे तो airtel का ग्राहक का अमाउंट जो वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएंगे। airtel ने ये एनालिसिस करके देखा, airtel के जो टोटल सब्सक्राइबर बेस है वो है 332 मिलियन, जिसके अंदर 40 मिलियन ग्राहक जो है वो मिनिमम रिचार्ज वाला प्लान को रिचार्ज करते हैं। एक बार आप सोचकर देख सकते हैं, airtel के टोटल सब्सक्राइबर बेस का 15% जो है वो मिनिमम रिचार्ज वाला प्लान को रिचार्ज करते हैं, जिसके वजह से airtel का जो ओवरऑल रेवेन्यू है या overall average revenue पर यूजर्स है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं। एवरेज जब भी आप करेंगे, जो लोग लोअर इनकम वाले लोग हैं उनकी वजह से जो overall average revenue पर यूजर्स है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो airtel ने टारगेट किया है हम मिनिमम रिचार्ज वाला प्लान के ऊपर 57% प्राइस हाइक करें तो हमारे जो प्रीमियम कस्टमर्स है वो तो हमारे साथ जुड़े रहेंगे, उनको कोई दिक्कत नहीं होंगे हमारे प्लान्स को रिचार्ज करवाने के लिए, क्योंकि हम वो सारे लोगों का जो प्लान है उसके अंदर प्राइस हाइक नहीं कर रहे। जो लो इनकम वाले लोग हैं जिनको airtel यूज़ करने में काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिलते हैं, क्योंकि airtel को पता है कि हमसे भी बीएसएनएल काफ़ी सस्ता प्लान प्रोवाइड करे, लेकिन फिर भी लोग हमसे ही जुड़ा हुआ है, मतलब हमारा जो क्वालिटी ऑफ सर्विस है वो काफ़ी बेटर है एज कंपेयर टू बीएसएनएल।
तो लोग जो लोअर इनकम वाले लोग हैं वो मेनली निन्यानवे रुपये से अगर एक सौ पचपन रुपये के अंदर चला जाता है, मतलब airtel का टोटल सब्सक्राइबर बेस का 15 परसेंट अगर 57 परसेंट प्राइस हाइक को एक्सेप्ट कर लेते तो हमारा जो एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि airtel का जो एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स है वो क्वार्टर फोर के बाद होने वाला है एक सौ निन्यानवे रुपये, मतलब तीन परसेंट का ग्रोथ यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल सकते हैं। अभी के टाइम तक 193 रुपए के आसपास है और यहाँ पर 193 से डायरेक्टली जंप करेंगे एक सौ निन्यानवे रुपए के अंदर। तीन परसेंट का एवरेज रेवेन्यू का ग्रोथ सिर्फ एक क्वार्टर के अंदर बिल्कुल भी कम नहीं होता है। airtel की तरफ से रिसेंटली बार्सिलोना के अंदर जो मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस हुआ था वहाँ पर सुनील भारती मित्तल जी की तरफ से बताया गया है कि हमारा जो बैलेंस शीट है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, हम कस्टमर्स को काफ़ी हाई क्वालिटी सर्विस यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं और उनकी तरफ से airtel 5G प्लस का भी जिक्र यहाँ पर किया गया। भारत के अंदर वोडाफोन आइडिया कंपनी का जो 5G सर्विस है उससे अवेलेबल ना होने की वजह से उसका पूरा फायदा यहाँ पर airtel ले रहा है, क्योंकि जो भी लोग मेनली अर्बन एरियाज के अंदर रहते हैं, जिनके एरिया के अंदर ऑलरेडी 5G अवेलेबल हो चुका है, वहाँ पर जो कस्टमर्स है जिनके पास ऑलरेडी 5G स्मार्टफोन है वो वोडाफोन आइडिया को छोड़कर हो सकते हैं जियो के साथ जा रहा है, हो सकते हैं airtel के साथ जा रहा है, लेकिन airtel का क्वालिटी ऑफ सर्विस जियो से काफ़ी बेटर है, जिसकी वजह से airtel के साथ लोग यहाँ पर जुड़ना पसंद कर रहे हैं। तो एक्टिव सब्सक्राइबर कंटिन्यूसली airtel बढ़ा रहे हैं। airtel के अंदर जो वीएलआई रिपोर्ट के मुताबिक जो एक्टिव सब्सक्राइबर वो 99 परसेंट से भी ज़्यादा है, जहां पर रिलायंस जियो का 92 परसेंट है। मतलब airtel उन्हीं ग्राहकों को अपने सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहा है जहां पर से airtel को पैसे मिल रहा है, जहां पर से airtel को इनकम आ रहा है, और इसी कारण से airtel का जो एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स है वो इफेक्टिवली airtel ने यहाँ पर बढ़ा पा रहा है। दोस्तों airtel का एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स जिस तरीके से वो टारगेट किया था कि शॉर्ट टर्म के ऊपर दो सौ रुपये तक लेकर जाना, वो मेनली 2023 फाइनेंशियल ईयर के अंदर ही कंप्लीट हो जाएंगे और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है 2025 साल तक एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स को तीन सौ रुपये तक वो लेकर जाएंगे, जिसका ऑलरेडी प्लानिंग अभी से ही स्टार्ट हो रहा है। तो काफ़ी बढ़िया अपडेट जो वो airtel कंपनी के पास से निकल के आए हैं, जो मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर करूँ। airtel का बैलेंस शीट काफ़ी स्ट्रांग है, एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स भी काफ़ी स्ट्रांग है और रिलायंस जियो को कड़ी टक्कर देने के लिए तैयार है airtel. अगर आपको वीडियो पसंद आया, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर मुलाकात होगी ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।